Hello dear students, welcome back. Previous class में हम सर्कमफ्रेंस ऑफ circle पढ़ रहे थे। सर्कमफ्रेंस ऑफ circle हमने कंसेप्ट देखा, सर्कमफ्रेंस ऑफ circle क्या होता है ये देखा हम लोगों ने। फिर हम लोगों ने उसे बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व किए। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। उसके बाद आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए थे लेक्चर के एंड में, तो मुझे लग रहा है आपने क्वेश्चंस को सॉल्व किया होगा। चलिए फर्दर हम नेक्स्ट कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि कंसेप्ट आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल है a piece of wire in the form of a rectangle 8.9 centimetre long and 5.4 centimetre broad is reshaped and bent into the form of a circle. Find the radius of the circle. देखिए क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन क्या कह रहे हैं यहाँ पे, a piece of wire in the form of a rectangle. पहले कोई वायर है, ठीक है, वो किस फॉर्म में है, रेक्टेंगल फॉर्म में है। लेंथ कितना गिवन है, 8.9 सेंटीमीटर एंड विड्थ गिवन है आपको 5.4 सेंटीमीटर। और सेम वायर को फिर से चेंज किया जाता है, किसमें चेंज कर दिया जाता है, circle में चेंज कर दिया जाता है। किसमें चेंज कर दिया जाता है, circle में। आपको क्या फाइंड आउट करना है, आपको फाइंड आउट करना है रेडियस ऑफ circle. क्वेश्चन समझिए कि कोई वायर है, पहले तो वो रेक्टेंगल फॉर्म में इस तरीके से एज्यूम कर लेते हैं। वायर आपके पास रेक्टेंगल फॉर्म में, A B C D rectangle है आपके पास। यहाँ पे लेंथ ऑफ वायर आपको गिवन है, ये है लेंथ ऑफ वायर, एज्यूम कर लीजिए कितना है, यहाँ पे 8.9 सेंटीमीटर गिवन है ऑलरेडी आपको। नेक्स्ट आप देखिए विड्थ ऑफ वायर यहाँ पे देखिए गिवन है 5.4 सेंटीमीटर। अब क्या कहा जा रहा है कि ये जो लेंथ ऑफ ये वायर है ए बी सी डी, ये जो वायर है, इसी वायर को चेंज कर दिया गया किसमें, circle बना दिया गया। पहले आपके पास रेक्टेंगल था, फिर इसी को क्या किया, circle फॉर्म में चेंज कर दिया। अब आपको क्या करना है, इसी circle, जिस circle में चेंज किया गया इसका क्या करना है, रेडियस फाइंड आउट करना है। रेडियस को आर हम यहाँ पे बोल देते हैं। आपको क्या करना है, ये आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो आप क्या करेंगे, देखिए इस वायर को चेंज किया गया circle फॉर्म में, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये वायर की जो लेंथ है वही लेंथ इस circle फॉर्म में है। मतलब हम कह सकते हैं कि रेक्टेंगल फॉर्म में वायर की जो लेंथ थी सेम लेंथ यहाँ पे कहाँ है, circle फॉर्म में भी है। तो अगर हमको कहीं से ये वायर की लेंथ मिल जाए और कहीं से मिल क्या जाए, हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो हम ये कहें कि कहीं से हम इस वायर की लेंथ अगर फाइंड आउट कर लें तो जो लेंथ यहाँ पे है वही यहाँ पे भी होगी। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो वैल्यू आएगी लेंथ की, अगर यहाँ पे देखेंगे तो हमको circle का Perimeter मिल जाएगा, या हम बोल सकते हैं circle का सर्कमफ्रेंस मिल जाएगा। और जैसे ही circle का सर्कमफ्रेंस मिला वैसे ही हम क्या कर सकते हैं, circle के सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला अप्लाई करके हम रेडियस की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब हमारे पास क्या है, देखिए लेंथ ऑफ वायर क्या होगा। अब आप देखिए लेंथ ऑफ वायर यहाँ से यहाँ तक की टोटल लेंथ ये क्या है, इस रेक्टेंगल का Perimeter. तो हम कह सकते हैं length of wire is equals to what, that is perimeter of rectangle. और हमको तो पता है Perimeter ऑफ रेक्टेंगल क्या है, twice L plus B twice in bracket L plus B length of wire को हम एल डब्ल्यू लिख दे रहे हैं। क्या लिख दे रहे हैं? L W so L W मतलब लेंथ ऑफ़ वायर ये क्या हो गया? Twice in bracket L plus B अब यहाँ पे आप वैल्यूज रख दीजिए। लेंथ आपके पास कितना है? 8.9 सेंटीमीटर विड्थ कितना है? 5.4 सेंटीमीटर तो क्या मिला? Two into in bracket eight point nine plus five point four centimetre इसको फर्दर सॉल्व करेंगे। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा? यहाँ पे 8.9 प्लस 5.4 कर दीजिए तो ये हमारे पास हो जाएगा 14.3 क्या हो जाएगा? 14.3 14.3 इंटू टू कर दीजिए तो हमको क्या मिल जाएगा? लेंथ ऑफ़ वायर और लेंथ ऑफ़ वायर जो कि एल डब्ल्यू हमने बोला हुआ है, ये कितना आ जाएगा? 28.6 सेंटीमीटर अब लेंथ ऑफ़ वायर कितना मिल गया हमको? 28.6 सेंटीमीटर अब इसी वायर को हमने क्या किया है? चेंज किया है circle फॉर्म में। इसी वायर को क्या किया हमने? circle फॉर्म में चेंज किया है। तो अब देखिए, हमारे पास लेंथ ऑफ़ वायर कितना है? 28.6 सेंटीमीटर। अब जिस वायर को हमने circle फॉर्म में चेंज किया है, उसका लेंथ हमको मिल गया। अब हम एज्यूम कर लें कि हमने जिस, जो circle बनाया है, उस circle का रेडियस कितना है? आर सेंटीमीटर. हम लिख सकते हैं let the wire be bent into the form of circle of radius r centimetre. हमने जब वायर को circle के फॉर्म में से चेंज कर लिया, circle के शेप में चेंज कर लिया, तो उसका, उस circle का रेडियस कितना है? आर सेंटीमीटर. तो अब क्लियरली जो आपने वायर ये है, वायर को एज्यूम किया, आपने circle फॉर्म में चेंज किया, तो ये जो लेंथ ऑफ़ वायर है वो क्या हो गया? circle का सरकमफ्रेंस। तो हम कह सकते हैं circumference of circle is equal to that is 28.6 centimetre. अब हमको पता है सरकमफ्रेंस is equal to क्या होता है, that is two pi r. तो रेडियस को हमने क्या एज्यूम किया? आर सेंटीमीटर. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं two pi r is equal to 28.6। इसको फर्दर सॉल्व कर दीजिए। पाई की वैल्यू हमको पता है कि अगर कुछ नहीं दिया है क्वेश्चन में तो हम क्या लिखेंगे? ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा? Two into twenty two upon seven into r is equal to twenty eight point six. Further हम सॉल्व करेंगे तो are is equal to क्या हो जाएगा? Twenty eight point six into seven divide by two into twenty two centimetre. इसको फर्दर सॉल्व कर दीजिए। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिलेगा? देखिए two eighty six into seven divide by two into twenty two into ten. देखिए ये ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स था ही, तो ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स को हम यहाँ पे अगर टू एटी सिक्स लिख लिख रहे हैं तो ये अपॉन क्या हो जाएगा? टेन यहाँ करना पड़ेगा। देखिए आपके पास क्या है? ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स, इसको हम लिख सकते हैं two eighty six divide by ten, वही यहाँ पे लिखा गया है। तो हमको क्या मिला? R is equals to two eighty six into seven divide by two into twenty two into ten centimetre. इसको फर्दर सॉल्व कर लीजिए तो आर की वैल्यू मिल जाएगी, और आर की वैल्यू कितनी मिलेगी? Four point five five centimetre. देखिए आप क्या करिए, two eighty six into seven कर दीजिए और यहाँ पे डिवाइड कर दीजिए two into twenty two into ten से, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं कि पहले इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर लीजिए। फर्दर सिंप्लीफाई करने के बाद आप न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से न्यूमरेटर में जो टर्म्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, डिनोमिनेटर में जो टर्म्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड कर दीजिए।
आपको जैसा इजी लगे आप कैसे करिएगा, बट आप कैलकुलेशन खुद से करिएगा। यहाँ पे जो कैलकुलेशन गिवन है उसको आप क्या करिए, खुद से सॉल्व करिए। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे आपको रेडियस की वैल्यू कितनी मिल गई, 4.55 सेंटीमीटर। चलिए फर्दर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, the diameter of a wheel of a cycle is 70 centimetre, it moves slowly along a road, how far will it go in 24 complete revolution. अब क्या कहा जा रहा है देखिए कि साइकिल की जो व्हील है उसका डायमीटर कितना है, 70 सेंटीमीटर। एज्यूम कर लीजिए आपके पास साइकिल ऐसे इस तरीके से एज्यूम कर लीजिए, साइकिल का जो व्हील होगा वो किस फॉर्म में होगा, circle फॉर्म में होगा, एज्यूम कर लीजिए इस तरीके से। अब कहा क्या जा रहा है कि व्हील का जो डायमीटर है, डायमीटर कितना है, 70 सेंटीमीटर। ये है आपके पास डायमीटर, ये कितना है आपके पास, 70 centimetre. It move slowly along a road, ये रोड पे मूव कर रहा है, ठीक है। How far will it go in 24 complete revolution, ये जो व्हील है ये 24 रेवोल्यूशन में कितना दूर जाएगा। तो देखिए 24 रेवोल्यूशन में कितना दूर जाएगा ये फाइंड आउट करने के लिए आपको ये फाइंड आउट करना पड़ेगा कि वन रेवोल्यूशन में कितना दूर जाएगा। अगर आपने ये फाइंड आउट कर लिया कि ये वन रेवोल्यूशन में कितना दूर जाएगा, कितना डिस्टेंस कवर करेगा, तो आप आसानी से बता सकते हैं कि 24 रेवोल्यूशन में कितना डिस्टेंस कवर करेगा। अब बात आती है कि ये वन रेवोल्यूशन में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे आप। देखिए ये वन रेवोल्यूशन में उतना ही डिस्टेंस कवर करेगा जितना इसका सरकमफ्रेंस होगा। इस बात को समझिएगा। जैसे अगर आप कहें कि ये पॉइंट है, यहाँ से अब क्या हुआ, हमने व्हील को इधर रोटेट करना शुरू कर दिया, तो व्हील रोटेट करेगी तो कोई एक टाइम ऐसा आएगा जब ये पॉइंट जो यहाँ पे था वो इधर कहीं पे आ जाएगा, ठीक है। फिर एक एक समय ऐसा आएगा कि ये जो आपके पास पॉइंट है ये इधर कहीं पे आ जाएगा। और अल्टीमेटली एक पॉइंट ऐसा आएगा या एक पोजीशन ऐसा होगा जब ये पॉइंट यहाँ कहीं पे फिर से आ जाएगा। तो ये यहाँ से यहाँ तक जो टोटल लेंथ हो गई वो कितनी होगी, जितना इस व्हील का सरकमफ्रेंस होगा। आप इस बात को समझिएगा। ये डिफरेंट पोजीशन दिखाई गई पॉइंट की। सपोज करें यहाँ पे ये पॉइंट था, तो अगली बार एक कुछ समय बाद, कुछ पर्टिकुलर टाइम बाद ये पॉइंट यहाँ आ गया, फिर ये पॉइंट यहाँ आ गया, एट लास्ट ये पॉइंट फिर से यहीं पे आ गया सेम करस्पॉन्डिंग पोजीशन पे। तो ये जो डिस्टेंस है ये कितना होगा, जितना इसका सरकमफ्रेंस होगा। यहाँ और ये देखिए यहाँ से हमने इसको रोटेट करना शुरू किया था इस डायरेक्शन में, तो ये क्या हुआ, फिर से वापस इसी पोजीशन में जब पॉइंट पहुंचा तो ये एक कंप्लीट रेवोल्यूशन हो गया। अब ये जो एक कंप्लीट रेवोल्यूशन हुआ है उसमें इस व्हील ने उतना ही डिस्टेंस कवर किया जितना इसका सरकमफ्रेंस है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, सरकमफ्रेंस फाइंड आउट कर लेंगे व्हील का। सरकमफ्रेंस मिल गया तो हमको पता चल जाएगा वन रेवोल्यूशन में व्हील का जितना सरकमफ्रेंस है उतना ही डिस्टेंस वो कवर करेगा। एंड फर्दर हम फाइंड आउट कर सकते हैं ट्वेंटी फोर रेवोल्यूशन में व्हील जो है वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा।
तो हम नोट कर सकते हैं। Clearly in one revolution the cycle covers a distance equal to the circumference of the wheel. ये चीज़ हमने समझ लिया कि एक रेवोल्यूशन में साइकिल जो है या साइकिल का व्हील जो है वो उतना डिस्टेंस कवर करेगा जितना उसका सरकमफ्रेंस होगा। Now diameter of wheel आपको गिवन है कितना है, 70 सेंटीमीटर। तो सरकमफ्रेंस ऑफ व्हील फार्मूला आपको पता है क्या होता है, पाई डी। अब वैल्यूज रख दीजिए, pi is equals to twenty two upon seven into D की वैल्यू आपके पास 70 है, ये 70 सेंटीमीटर, तो क्या हो गया twenty two upon seven into seventy centimetre. इसको फर्दर सॉल्व कर दीजिए, आपको मिल जाएगा 220 सेंटीमीटर। देखिए 7 से आप ये 70 को डिवाइड कर दिए, 10 मिल गया, 10 into twenty two is equals to two hundred twenty centimetre. So आपको सरकमफ्रेंस ऑफ व्हील मिल गया, कितना मिल गया circumference of wheel, 220 centimetre. So हम कह सकते हैं distance covered by wheel in one revolution कितना हो जाएगा, 220 सेंटीमीटर। बट हमको फाइंड आउट क्या करना है, distance covered by wheel in 24 revolution. तो हम कह सकते हैं distance covered by wheel in 24 revolution is equals to 24 into 220 centimetre. इसको फर्दर सॉल्व करिए तो हमको क्या मिल जाएगा, 5280 सेंटीमीटर। तो हम कह सकते हैं distance covered in 24 complete revolution क्या है, 5280 सेंटीमीटर। अब इस वैल्यू को मीटर में चेंज कर लीजिए। मीटर में चेंज करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमने कन्वर्जन पढ़ लिया ऑलरेडी। क्या करना पड़ेगा हमको मीटर में चेंज करने के लिए, हम इसको 100 से डिवाइड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, 52.80 मीटर। तो हम क्या कह सकते हैं कि जो व्हील है जिसका कि डायमीटर 70 सेंटीमीटर है, व्हील ऑफ साइकिल, वो 24 कंप्लीट रेवोल्यूशन में 52.80 मीटर डिस्टेंस कवर करेगा। या हम कह सकते हैं कि 52.80 मीटर दूर चला जाएगा व्हील अगर 24 कंप्लीट रेवोल्यूशन करता है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the diameter of the wheel of a car is 77 centimetre, how many revolutions will it take to travel 121 kilometre. अब देखिए ये क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चन जैसा ही है, बस वहां पे हमको ये फाइंड आउट करना था कि, कि नंबर ऑफ रेवोल्यूशन गिवन था और हमको फाइंड आउट करना था कितना डिस्टेंस कवर करेगा। अब यहाँ पे हम क्या करना है, हमको हमको number of revolution find out करना है। पहले question number of revolution given था, given particular number of revolution में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा ये फाइंड आउट करना था प्रीवियस क्वेश्चन में। अभी यहाँ क्या है, यहाँ पे हमको number of revolution find out करना है, जबकि हमको गिवन है कि उस जो व्हील है, व्हील ऑफ कार, वो टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया हुआ है। तो कंसेप्ट सेम है, हम क्या करेंगे, हम सरकमफ्रेंस का एक क्वेश्चन बनाएंगे और सॉल्व कर लेंगे। चलिए यहाँ पे आपको गिवन है diameter of wheel of car कितना है आपके पास, 77 सेंटीमीटर। डायमीटर कितना है, 77 सेंटीमीटर। तो हम कह सकते हैं radius of wheel of car ये कितना हो जाएगा, 77 बाई 2 सेंटीमीटर।
फर्दर देखिए रेडियस हमको मिल गया सेवेंटी सेवन बाई टू, तो हम सरकमफ्रेंस फाइंड आउट कर सकते हैं। Circumference of wheel of car ये कितना हो जाएगा टू पाई आर, हमको पता है सरकमफ्रेंस ऑफ circle ये क्या हो जाएगा two pi r. And clearly जो कार व्हील है वो circle शेप का है, तो हम बोल सकते हैं कार व्हील का जो, जो कार व्हील है वो सर्कुलर होगा, तो हम कह सकते हैं कि इसका सरकमफ्रेंस कितना होगा टू पाई आर. अब यहाँ वैल्यूज रख दीजिए तो क्या मिल जाएगा two into twenty two upon seven into seventy seven by two centimetre. अब देखिए यहाँ पे आप पाई डी का भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, मतलब ये दिमाग में नहीं आना चाहिए कि पाई डी क्यों नहीं लगा दिया, रेडियस क्यों निकाल दिया, मत निकालिए रेडियस, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पाई डी भी लगा देंगे आपको सेम आंसर मिलेगा। फर्दर इसको सॉल्व करिए, टू से टू कैंसिल कर सकते हैं और इस सेवेंटी सेवन को सेवन से डिवाइड कर सकते हैं। तो फर्दर इसको सॉल्व करेंगे तो आपको सरकमफ्रेंस जो है वो कितना मिलेगा 242 सेंटीमीटर। तो कार व्हील का जो सरकमफ्रेंस है, सरकमफ्रेंस कितना है हमारे पास 242 सेंटीमीटर। अब हमको पता है clearly distance cover by car in one revolution ये क्या होगा, सरकमफ्रेंस ऑफ व्हील के इक्वल होगा। मतलब जितना सरकमफ्रेंस होगा, मतलब जितना कार के व्हील का सरकमफ्रेंस है उतना ही डिस्टेंस वो कवर करेगा वन रेवोल्यूशन में। सो क्लियरली यहाँ हो गया distance cover by car in one revolution कितना है 242 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे हम एज्यूम कर लेते हैं कि कार जो है ये 121 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए एन रेवोल्यूशन करती है, या कार की व्हील जो है, not car, car की व्हील जो है वो 121 डिस्टेंस कवर करने के लिए, 121 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए एन रेवोल्यूशन करती है। या हम कह सकते हैं the car travels 121 kilometre in N revolution of wheel, N revolution of wheel. Wheel जो है जब एन रेवोल्यूशन करती है तो कार कितना डिस्टेंस कवर करती है 121 किलोमीटर। अब distance cover by car in N revolution ये कितना हो जाएगा N into two hundred forty two centimetre, क्योंकि हमको पता है कार जो है वन रेवोल्यूशन, वन रेवोल्यूशन में 242 सेंटीमीटर कवर कर रही है डिस्टेंस, तो एन रेवोल्यूशन में कितना करेगी N into two hundred forty two centimetre, जो कितना आ जाएगा 242 एन सेंटीमीटर। अब हमको मिल गया डिस्टेंस कवर बाय कार कितना है 242 N, N centimetre, but given है कि टोटल डिस्टेंस जो कार ट्रेवल कर रहा है या कवर कर रहा है वो कितना है 121 किलोमीटर। इसको मीटर में चेंज कर लीजिए, फिर फर्दर क्या करिए सेंटीमीटर में चेंज कर लीजिए। तो इसको मीटर में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए ये आपको मिल जाएगा one lakh twenty one thousand metre. And further इसको क्या करिए सेंटीमीटर में चेंज कर दीजिए, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड कर दीजिए। I hope आप ये बात समझ पा रहे होंगे। So total distance cover by car किसमें आ गया, सेंटीमीटर में आ गया। अब देखिए एन रेवोल्यूशन में कार जितना डिस्टेंस कवर किया है वही क्या होगा total distance cover by car. तो आप क्या करिए एन रेवोल्यूशन में डिस्टेंस कवर बाय कार आपके पास ऑलरेडी है जो कि क्या था 242 एन, इसको क्या करिए इससे इक्वेट कर दीजिए।
एंड फर्दर क्या करेंगे आप, इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो 242 है इसको क्या करिए, इधर ट्रांसपोज कर दीजिए, इधर मल्टीप्लाई, इधर आगे क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। एंड फर्दर आप क्या करिए, डिवाइड करिए तो एन इज इक्वल्स टू आपको मिल जाएगा fifty thousand. N is equals to क्या मिल जाएगा, 50,000। तो हम कह सकते हैं कि एन क्या है यहाँ पे, एन है नंबर ऑफ, uh, रिवोल्यूशन जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। हमने एज्यूम किया था कि एन रिवोल्यूशन में जो है कार वो एन रिवोल्यूशन ऑफ व्हील में जो है कार 121 किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर रही है। सो एन की वैल्यू कितनी आ गई, 50,000। तो इसका मतलब कितना रिवोल्यूशन, अ, कर रही है व्हील, व्हील कर रही है आपके पास व्हील जो है वो 50,000 रिवोल्यूशन कर रही है। यहाँ पे क्वेश्चन भी था how many revolution will it make to travel 121 kilometre. तो हम कह सकते हैं it will make 50,000 revolution to travel 121 kilometre. I hope आप ये क्वेश्चन अच्छे से समझ गए होंगे। इस क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, खुद से सॉल्व करिएगा क्वेश्चंस को। जो भी क्वेश्चन यहाँ बताए जाते हैं उन सभी क्वेश्चंस को आप ना खुद से भी सॉल्व किया करिए। और जब खुद से सॉल्व करते हैं तो लेक्चर में तो आप देखते ही हैं, आपको क्वेश्चन अच्छे समझ में आ जाता है, बट फिर भी अगर फर्दर आपको कुछ डाउट हुआ करे तो आप वो डाउट सब क्लियर कर लिया करिए। सिर्फ यही क्वेश्चन नहीं, और भी क्वेश्चन जो आपको दिए जाते हैं सभी क्वेश्चन को सॉल्व किया करिए और अपने डाउट जो है वो, अ, क्वेश्चन जो है आपके वो ऐप में सेंड करके अपने डाउट्स को क्लियर कर लिया करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, there is a circular pond and footpath runs along its boundary. A man walks around it exactly once, keeping close to the edge. If his step is 66 centimeter long and he takes exactly 400 steps to go around the pond, what is the diameter of the pond? देखिए क्या कहा जा रहा है कि सर्कुलर पॉन्ड है, इस तरीके से आप बना लीजिए, सर्कुलर पॉन्ड है। अब क्या कहा जा रहा है, footpath runs, runs along the its boundary, मतलब इसके बाउंड्री पे क्या है, फुटपाथ, मतलब लोग वहाँ पे वॉक कर सकते हैं। अब गिवन है a man walk, uh, walks around it, एक आदमी इसके अराउंड क्या कर रहा है, वॉक कर रहा है, एकदम एज के पास ही वॉक कर रहा है, मतलब हम कह सकते हैं कि वो एक कंप्लीट रिवॉल्व कर रहा है, मतलब पूरा कंप्लीट राउंड कर लेगा। तो वो क्या करेगा, जितना इसका सरकमफ्रेंस होगा उतना डिस्टेंस कवर कर लेगा। अब कहा जा रहा है कि वो वॉक कर रहा है तो वो जिसका स्टेप है, एक स्टेप में वो कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, 66 सेंटीमीटर, और एग्जैक्टली 400 स्टेप में ये पूरा वन राउंड कवर कर लेता है। तो हमको क्या फाइंड आउट करना है, डायमीटर। तो अगर आप यहाँ से इसका सरकमफ्रेंस फाइंड आउट कर लें, ये जो शेप है आपके पास सर्कुलर शेप, इसका सरकमफ्रेंस फाइंड आउट कर लें तो आप डायमीटर आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। और सरकमफ्रेंस आप आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं कैसे, क्योंकि आपको पता है कि वन स्टेप में 66 सेंटीमीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है जो वॉक कर रहा है, और उसने टोटल कितना 400 स्टेप वॉक किया है, तो आपको पता चल जाएगा 400 स्टेप में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा। जितना डिस्टेंस 4 स्टेप में कवर करेगा वही क्या होगा, इसका सरकमफ्रेंस होगा। सरकमफ्रेंस मिला तो आप डायमीटर फाइंड आउट कर लेंगे।
चलिए सॉल्व कर लेते हैं। अब गिवन है length of one step is equals to 66 centimetre, so distance cover in 400 step कितना हो जाएगा, 400 इंटू सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर। इसको फर्दर सॉल्व कर लीजिए तो क्या मिल जाएगा, 400, देखिए 400 इंटू सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर में आ रहा है डिस्टेंस, इसको हम मीटर में चेंज कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, 400 into sixty six divide by hundred metre. इसको सॉल्व करेंगे तो हमको मिल जाएगा 264 मीटर। तो हमको क्या मिला, हमको total distance cover by the man जो वॉक कर रहा है, टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया, 264 मीटर। सो यही क्या हो जाएगा, यही तो सरकमफ्रेंस भी हो जाएगा। अब देखिए एज्यूम कर लीजिए कि डायमीटर ऑफ पॉन्ड, जो सर्कुलर पॉन्ड है उसका डायमीटर क्या है, डी। डायमीटर ऑफ पॉन्ड क्या है, डी। तो हम कह सकते हैं सरकमफ्रेंस क्या हो जाएगा, circumference is equals to what, distance covered in 400 steps. देखिए पॉन्ड जो था इस तरीके से एज्यूम करते हैं, पॉन्ड जो था इसका डायमीटर में डी एज्यूम किया है, ठीक है। तो वैसे भी सरकमफ्रेंस क्या हो जाएगा, पाई डी हो जाएगा, या हम बोल सकते हैं यहाँ पे टू पाई आर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि 400 स्टेप में पूरा ये एक राउंड कंप्लीट हो गया, तो वन राउंड में जितना डिस्टेंस कवर किया है वही क्या हो जाएगा, इसका सरकमफ्रेंस हो जाएगा। और डिस्टेंस वन राउंड कंप्लीट करने के लिए फोर स्टेप चलना पड़ा, फोर, फोर हंड्रेड स्टेप चलना पड़ा, तो distance covered in 400 step जो है वो क्या हो जाएगा, सरकमफ्रेंस के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे सरकमफ्रेंस क्या है हमारे पास, pi d, so pi d is equals to 264 metre. Distance यहाँ पे आपने एज्यूम ही कर लिया डी। इसको सॉल्व करिए तो क्या मिलेगा, twenty two upon seven into D is equal to two hundred sixty four. इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो डी इज इक्वल टू मिलेगा two hundred sixty four into seven divide by twenty two, और यहाँ से डी इज इक्वल टू हमको मिल जाएगा 84 मीटर। सो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारे पास सर्कुलर पॉन्ड है, पॉन्ड का जो डायमीटर है, डायमीटर हमारे पास कितना है, 84 मीटर। 84 मीटर डायमीटर का जो है ये सर्कुलर पॉन्ड है, जिसके अराउंड जो है वो मैन वॉक कर रहा है, जिसका कि हम कह सकते हैं वन स्टेप में जो लेंथ कवर कर रहा है, डिस्टेंस कवर कर रहा है, वो कितना है, 66 सेंटीमीटर, और टोटल 400 स्टेप में ये वन राउंड कंप्लीट कर रहा है। चलिए फर्दर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है the circumference of a circle exceeds the diameter by 30 centimetre, find the radius of the circle. अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि किसी circle का जो सरकमफ्रेंस है वो डायमीटर से 30 सेंटीमीटर ज़्यादा है, ठीक है। हमको क्या करना है, radius of circle find out करना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एज्यूम कर लेते हैं रेडियस ऑफ circle हमारे पास कितना है, आर सेंटीमीटर। अब रेडियस ऑफ circle अगर आर सेंटीमीटर है तो सरकमफ्रेंस क्या होगा, circumference of circle is equal to हो जाएगा टू पाई आर सेंटीमीटर. देखिए भाई ये तो हमको पता ही है ना कि किसी circle का अगर रेडियस आर सेंटीमीटर है तो उसका सरकमफ्रेंस कितना होगा, टू पाई आर सेंटीमीटर. अब सरकमफ्रेंस मिल गया two pi r centimetre, diameter of circle क्या होगा, ये हो जाएगा टू आर सेंटीमीटर, क्योंकि रेडियस ऑलरेडी आर एज्यूम किया है। डायमीटर क्या होता है, रेडियस का ट्वाइस होता है, तो हम कह सकते हैं diameter of circle is equal to two r centimetre. Now question के अकॉर्डिंग, जैसा कि क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन में क्या गिवन है, circumference of circle exceeds diameter by 30 centimetre.
तो सर्कमफ्रेंस ऑफ circle डायमीटर से 30 सेंटीमीटर ज़्यादा है, ठीक है, 30 सेंटीमीटर क्या है, ज़्यादा है, ग्रेटर है। तो अगर हम डायमीटर में 30 सेंटीमीटर ऐड कर दें तो सर्कमफ्रेंस के इक्वल हो जाएगा। बात समझिएगा, सर्कमफ्रेंस ऑफ circle जो है वो डायमीटर से 30 सेंटीमीटर ग्रेटर है, तो अगर हम डायमीटर में 30 सेंटीमीटर ऐड कर दें तो ये क्या हो जाएगा, सर्कमफ्रेंस के इक्वल हो जाएगा। So 2 pi r is circumference, two r is diameter, इसमें हम क्या कर रहे हैं, 30 ऐड कर दे रहे हैं, तो क्या मिल जाएगा, 2 pi r is equal to r plus thirty. अब इसको सॉल्व कर देते हैं तो हमको क्या मिलेगा, two into twenty two upon seven into r is equals to two r plus thirty. Further solve कर दीजिए तो मिलेगा forty four upon seven into r is equals to two r plus thirty. अब देखिए ये टू are को ट्रांसपोज कर लीजिए इधर, तो हमको क्या मिलेगा, forty four upon seven into r minus two r is equals to thirty. अब फर्दर सॉल्व करेंगे, यहाँ पे देखिए आप अपॉन वन लिख सकते हैं। अब फ्रैक्शन सॉल्व करना आपको आता ही होगा, तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए इसका एलसीएम ले सकते हैं, यहाँ पे सेवन आ जाएगा। फिर आप क्या करेंगे, सेवन को इस सेवन को इससे डिवाइड करेंगे तो आपको क्या वन मिलेगा। सो फिर वन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपको फोर्टी फोर मिलेगा, फोर्टी फोर are. बीच में नेगेटिव साइन है, यहाँ नेगेटिव लगा दिया, माइनस लगा दिया। फिर इस सेवन को वन से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, सेवन मिलेगा। फिर सेवन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या मिला, फोर्टीन are. I hope आपको ये बात समझ में आ रहा होगा, ठीक है। या फिर आप ऐसे कर सकते हैं सिंपल, और भी सिंपल तरीके से, आप ये डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दीजिए, फिर ये दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दीजिए, फिर ये जो साइन है आपके पास ये साइन यूज़ करिए, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख दीजिए। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करके ये डिनोमिनेटर लिख दिया, फिर क्या किया, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख दिया, फिर क्या किया, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख दिया, और बीच में जो साइन था वही साइन यूज़ कर लिया। Is equals to क्या है हमारे पास, थर्टी है ही। अब इसको फर्दर और सॉल्व कर दीजिए, तो forty four r minus fourteen r, यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, forty four r minus fourteen r is equals to thirty r, क्या हो जाएगा, thirty r. So thirty r upon seven is equals to thirty. इसको फर्दर सॉल्व कर दीजिए तो are is equals to क्या हो जाएगा, thirty into seven upon thirty. देखिए इस सेवन को इधर ले जाइए तो ये thirty into seven, thirty already है, मल्टीप्लाइड बाई सेवन यहाँ हो जाएगा, और ये थर्टी इधर आएगा तो इसको डिवाइड करेगा, तो thirty into seven divide by thirty, या बोल सकते हैं ये यहाँ न्यूमरेटर में है तो इधर आके डिनोमिनेटर में हो जाएगा। फर्दर देखिए ये थर्टी से ये थर्टी कैंसिल कर सकते हैं आप, या फिर आपको कैंसिल करने में कन्फ्यूजन हुआ करे तो आप ऐसा करिए, न्यूमरेटर को पहले ये सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद जो टर्म यहाँ पे आएगा उसको थर्टी से डिवाइड कर दीजिए, सिंपल वो भी है। बट यहाँ पे और भी सिंपल है कि आप क्या कर सकते हैं, थर्टी को थर्टी से कैंसिल कर सकते हैं, आपको सेवन मिल जाएगा। तो यहाँ पे are is equals to क्या मिला, are is equals to हमको मिला सेवन सेंटीमीटर। देखिए कंसेप्ट अगर आपको समझ में आया होगा तो क्वेश्चन बड़े आसानी से सॉल्व हो जाएगा, क्वेश्चन में मतलब ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, सिर्फ आपको फॉर्मूला एक ही तो यूज़ करना है, सर्कमफ्रेंस ऑफ circle, जहाँ पे आप टू पाई आर लिख रहे हैं और कहीं कहीं पे पाई डी लिख रहे हैं, मतलब टू are की जगह पे डी लिख ले रहे हैं, जो कि आपको पता है कि डायमीटर ऑफ circle जो है वो कितना होता है, ट्वाइस ऑफ रेडियस।
चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है a race track is in the form of a ring whose inner circumference is 352 meter and outer circumference is 396 meter. Find the width of the track. देखिए क्या कहा जा रहा है कि एक रेस ट्रैक है, यहाँ पे देखिए एक रेस ट्रैक है। रेस ट्रैक जो किस फॉर्म में है, रिंग के फॉर्म में है, जैसा कि आपको यहाँ पे बनाया गया है, दिखाया गया है। इनर सर्कमफ्रेंस गिवन है 352 metre and outer circumference given है 396 मीटर। हमको क्या फाइंड आउट करना है, हमको फाइंड आउट करना है विड्थ ऑफ रेस ट्रैक। मतलब ये देखिए ये जो विड्थ है ये फाइंड आउट करना है। सो ये विड्थ कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम क्या करें, आउटर circle के रेडियस में से हम क्या करें, इनर circle का रेडियस माइनस कर दें। एज्यूम कर लीजिए आउटर circle का जो रेडियस है वो कितना है आपके पास आर, आउटर circle का रेडियस आपके पास कितना है R, capital R. Small circle का रेडियस कितना है आपके पास स्मॉल आर, ठीक है ना। बड़े circle या बोल सकते हैं इनर circle का रेडियस स्मॉल आर है, आउटर circle का रेडियस हमारे पास कैपिटल आर है। तो हम क्या करें, कैपिटल आर फाइंड आउट कर लें, स्मॉल आर फाइंड आउट कर लें, कैपिटल आर में से क्या करें, स्मॉल आर सब्ट्रैक्ट कर दें। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। Let outer and inner radii of the ring be R meter, capital R meter and small r meter respectively. So clearly outer circumference क्या होगा, ये हो जाएगा टू पाई आर मीटर, ये क्या हो जाएगा two pi r metre. Outer circumference क्या हो जाएगा two pi r metre. So हम कह सकते हैं clearly two pi r is equals to three hundred ninety six, क्योंकि आउटर सर्कमफ्रेंस गिवन है कितना है थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स मीटर। यहाँ पे पाई की वैल्यू रख दीजिए तो क्या मिल जाएगा two into twenty two upon seven into r is equals to three hundred ninety six. अब आर की वैल्यू फाइंड आउट करना है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। So r is equals to क्या हो जाएगा, देखिए three hundred ninety six multiplied by seven, ये सेवन देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर में, इधर आके न्यूमरेटर में हो जाएगा, और टू इंटू ट्वेंटी टू ये यहाँ पे न्यूमरेटर में, इधर आके डिनोमिनेटर में हो जाएगा। सो, अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आर इज इक्वल्स टू हमको मिल जाएगा सिक्सटी थ्री मीटर। इसको जब सॉल्व करेंगे तो आर कितना मिल जाएगा सिक्सटी थ्री मीटर। आर हमको मिल गया सिक्सटी थ्री मीटर, ध्यान दीजिएगा आर कितना मिल गया हमको सिक्सटी थ्री मीटर। आर कौन सा है ये कैपिटल आर, कैपिटल आर मतलब आउटर circle का रेडियस, ये कितना मिल गया सिक्सटी थ्री मीटर। अब हमको क्या करना है, इनर circle का रेडियस फाइंड आउट करना है। सो इनर सर्कमफ्रेंस यहाँ पे कितना होगा टू पाई आर, क्योंकि इनर रेडियस हमने क्या एज्यूम किया है, हमने inner radius small r metre assume किया है, तो इनर सर्कमफ्रेंस कितना हो जाएगा टू पाई आर मीटर, यहाँ बोल सकते हैं two pi small r metre. So clearly two pi small r is equals to three hundred fifty two, क्योंकि इनर सर्कमफ्रेंस जो है इनर circle का सर्कमफ्रेंस गिवन है थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू मीटर। यहाँ पाई की वैल्यू रख दीजिए तो क्या हो जाएगा, पाई की वैल्यू हम क्या यूज करेंगे twenty two upon seven. So two into twenty two upon seven into r is equals to three hundred fifty two. So r is equals to कितना मिलेगा three hundred fifty two multiplied by seven divide by two into twenty two. अब इसको फिर से सॉल्व कर लीजिए, इसको फिर से सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, आर की वैल्यू मिल जाएगी। आर इज इक्वल्स टू कितना मिलेगा यहाँ पे fifty six metre. R equals to कितना मिला फिफ्टी सिक्स, या बोल सकते हैं स्मॉल आर कितना मिला फिफ्टी सिक्स। स्मॉल आर क्या है इनर रेडियस, इनर रेडियस मिल गया फिफ्टी सिक्स मीटर।
आउटर रेडियस हमको मिल गया कितना? 63 मीटर। ध्यान दीजिए, इनर रेडियस मिल गया 56 मीटर, आउटर रेडियस मिल गया 63 मीटर। हमको क्या फाइंड आउट करना है? हमको width of track find out करना है। विड्थ ऑफ ट्रैक ये क्या हो जाएगा? Outer radius minus inner radius. Outer radius क्या है? कैपिटल आर, इनर रेडियस क्या है? स्मॉल are. तो विड्थ ऑफ ट्रैक जिसको कि हम टी लिख रहे हैं, T is equal to 63 minus 56 metre. इसको फर्दर सॉल्व कर दीजिए तो जो आपको विड्थ है, विड्थ कितना मिल जाएगा? 7 मीटर। विड्थ कितने में मिल जाएगा आपको? 7 मीटर। सो आप कह सकते हैं कि जो रिक्वायर विड्थ था या जो रिक्वायर्ड आपको विड्थ फाइंड आउट करना था वो कितना है? 7 मीटर है। I hope question समझ में आया होगा। देखिए क्वेश्चन में आपको outer circumference and inner circumference given था। आपने क्या किया? Outer radius inner radius assume किया, आउटर सर्कमफ्रेंस के हेल्प से आउटर रेडियस फाइंड आउट किया, इनर सर्कमफ्रेंस की हेल्प से इनर रेडियस फाइंड आउट किया, फिर outer radius minus inner radius कर दिया तो आपको विड्थ ऑफ ट्रैक मिल गया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, the inner circumference of a circular track is 220 metre, the track is 7 metre wide everywhere. Calculate the cost of putting up a fence along the outer circle at the rate of rupees 2 per meter. Question पे ध्यान दीजिएगा, inner circumference of circular track given है, कितना है? 220 metre. Track is 7 metre wide, track जो है, ट्रैक की विड्थ आपको गिवन है, कितना है? 7 मीटर। हमको cost of putting fence find out करना है along the outer circle at the rate of rupees 2 per metre. So cost of fence find out करने के लिए हमको सर्कमफ्रेंस चाहिए पहले आउटर circle का। आउटर circle का सर्कमफ्रेंस फाइंड आउट करने के लिए हमको आउटर circle का रेडियस चाहिए। सो देखिए एज्यूम करिए आपको इस तरीके से सर्कुलर ट्रैक गिवन है, जिसका इनर जो circle है उसका रेडियस कितना है, ये आपके पास स्मॉल आर, आउटर रेडियस जो है ये कैपिटल आर है, और विड्थ तो आपको 7 मीटर गिवन ही है। सो आप क्या करिए, इनर सर्कमफ्रेंस के हेल्प से आप क्या करिए, इनर रेडियस फाइंड आउट कर लीजिए। इनर रेडियस फाइंड आउट करने के बाद इनर रेडियस और ये जो विड्थ ऑफ ट्रैक है इसके हेल्प से आप आउटर रेडियस फाइंड आउट करिए। आउटर रेडियस मिल जाएगा तो आप आउटर सर्कमफ्रेंस फाइंड आउट करिए, और आउटर सर्कमफ्रेंस आपको मिल गया तो आप क्या करिए, रेट से मल्टीप्लाई करिए, आपको कॉस्ट ऑफ फेंस मिल जाएगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सो एज्यूम कर लीजिए the inner and outer radii of the circular track be small r metre and capital R metre respectively. ठीक है, इनर रेडियाई को हम इन स्मॉल आर मीटर बोल रहे हैं एंड आउटर रेडियाई को हम क्या बोल रहे हैं, capital R metre respectively. So inner circumference ये कितना हो जाएगा, टू पाई आर मीटर. अब इनर सर्कमफ्रेंस हमको गिवन है, कितना गिवन है, 220 मीटर, तो हम कह सकते हैं two pi r is equals to 220। इसको फर्दर सॉल्व कर दीजिए, क्या मिलेगा, two into twenty two upon seven into r is equals to 220। So यहाँ से आर इज इक्वल्स टू क्या मिलेगा, 220 multiplied by seven upon two into twenty two. फिर इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आर इज इक्वल्स टू हमको मिल जाएगा 35 मीटर। देखिए इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा r is equals to 35 metre.
ना आर ये कौन सा आर है? ये इनर रेडियस है, या हम बोल सकते हैं ये स्मॉल are है। स्मॉल are क्या है? इनर रेडियस। इनर रेडियस मिल गया। इनर रेडियस और थिकनेस के हेल्प से आउटर रेडियस फाइंड आउट कर लीजिए। तो सिंस ट्रैक जो है वो सेवन मीटर वाइड है सभी जगह पे, तो हम कह सकते हैं outer radius capital R is equals to what, that is small R plus seven, या बोल सकते हैं inner radius plus seven metre. So यहाँ पे outer radius R is equals to क्या हो जाएगा, thirty five plus seven metre, जो कि क्या मिल जाएगा आपको फोर्टी टू मीटर। यहाँ से आपको कैपिटल आर कितना मिला, ये थर्टी फाइव प्लस सेवन, ये कितना मिल गया forty two metre. Outer circle जो है, आउटर circle का रेडियस आपको मिल गया फोर्टी टू मीटर। अब हमको क्या फाइंड आउट करना है, कॉस्ट ऑफ पुटिंग फेंस। तो उसके लिए हमको आउटर circle का सरकमफ्रेंस चाहिए। सो आउटर circle का सरकमफ्रेंस कितना हो जाएगा, टू पाई आर मीटर, यहाँ वैल्यू रख दीजिए। So outer circumference equals to two into twenty two upon seven into forty two metre. इसको सॉल्व करेंगे तो आउटर सरकमफ्रेंस जो है वो कितना मिल जाएगा, टू हंड्रेड सिक्सटी फोर मीटर। अब आउटर सरकमफ्रेंस मिल गया टू हंड्रेड सिक्सटी फोर मीटर, और हमको कॉस्ट ऑफ पुटिंग फेंस जो है, या हम बोल सकते हैं cost of putting fence one metre, या बोल सकते हैं cost of fencing one metre given है, ये कितना है रुपीज टू, या आप ऐसे बोल दीजिए रेट ऑफ फेंसिंग गिवन है कितना है रुपीज टू। तो आप लिख सकते हैं cost of fencing one metre is what, that is equal to rupees two. So cost of fencing two hundred sixty four metre, ये कितना हो जाएगा rupees two into two hundred sixty four. So multiply कर दीजिए तो आपको आंसर मिल जाएगा rupees five hundred twenty eight. So cost of putting fence ये कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड ट्वेंटी एट। देख कंसेप्ट कितना आसान था। आपने क्या किया, आपने इनर सरकमफ्रेंस के हेल्प से इनर रेडियस फाइंड आउट किया, फिर इनर रेडियस और विड्थ के हेल्प से आपने क्या किया, आउटर रेडियस फाइंड आउट किया। आउटर रेडियस फाइंड आउट करते ही आपने क्या किया, आउटर सरकमफ्रेंस फाइंड आउट किया, और जैसे ही आउटर सरकमफ्रेंस मिल गया आपने क्या किया, रेट से मल्टीप्लाई कर दिया और आपको कॉस्ट ऑफ फेंसिंग मिल गया। तो I hope जितने क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताया गया आज, सभी क्वेश्चन आप, आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब देखिए सिमिलर क्वेश्चन जैसा हम लोगों ने यहाँ पे स्टडी किया हुआ, जैसा क्वेश्चन हमने पढ़ा हुआ, जैसा एग्जाम्पल में क्वेश्चन किया हमने, वैसे ही क्वेश्चन आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहे हैं। इन सभी क्वेश्चन को सॉल्व करिए, इन सभी क्वेश्चन को ट्राई करिए, आप सभी क्वेश्चन को आसानी से कर ले जाएंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you very much.